नमस्कार दोस्तों, टेक इन ELECTRIC में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि मैं पिछले वाले वीडियो में वादा किया था, इसके हिसाब से मैं आज बताऊंगा कि हम लोग इसे zero watt bulb क्यों कहते हैं और इसमें नुकसान क्या है और फायदा क्या है। देखिए, इसको मैं साइड में हटा देता हूँ। ये जो दोनों बल्ब देख रहे हैं, इसमें से ये जो glass का बल्ब है, ये एक्चुअली में इसे ही हम लोग zero watt कहते हैं, बट एक्चुअली में ये zero watt bulb नहीं होता। इसका जो पावर कंजम्पशन होता है 10 से 12 वाट या 15 वाट तक इसका पावर कंजम्पशन रहता है। और इसका अगर मैं बात करूँ जो मार्केट में हाल ही में मिलना शुरू हुआ है, हालांकि हालांकि नहीं 5 से 10 साल तक मिल रहा है, बट हम लोग सबसे ज़्यादा इसी को इस्तेमाल करते थे क्योंकि मार्केट में बहुत इजीली अवेलेबल है, चीप मिलता था। इन दोनों में अगर कंपेयर करेंगे तो ये बहुत ही लाइट वेट होता है, ये प्लास्टिक से बना हुआ रहता है। अगर आपको गिरेगा भी तो भी ये टूटने वाला नहीं है, ये इसका सबसे बड़ा फायदा है। बट ये glass का बना हुआ है तो टूटेगा तो जरूर गिरेगा, फूट जाएगा, खराब हो जाएगा। इसकी अगर बात करूँ तो इसका जो पावर कंजम्पशन है नेग्लिजिबल है, 0.5 वाट, इसको 12 वाट कहते हैं। तो इसको zero watt क्यों कहते हैं? देखिए, पहला दिन का जो मीटर था उसमें हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स से जो ELECTRIC पल्स है उसको हम लोग मेजर करते थे। तो होता क्या था कि पहला जमाने के जो मीटर था उतना एक्यूरेट रीडिंग नहीं ले पाता था। जब बहुत हाई पावर कंजम्पशन जैसे 50 वाट 40 वाट ये सब तो इजीली डिटेक्ट कर सकता था, बट जब इसको हम लोग अलग से लगाते हैं, यानी कि इसको जब मीटर से कनेक्ट करते थे उस केस में वो जो मीटर रीडिंग है वो जीरो ही दिखाता था, क्योंकि उसमें कोई आगे रीडिंग इसको मेजर नहीं कर पाता था। इसलिए हम लोग इसे normally zero watt zero watt bulb कह के हम लोग इसे प्रचार करते थे, बट एक्चुअली में 15 वाट तक पावर कंज्यूम करता था। बट आज के दिन में जो भी मीटर घर में लग रहा है वो है डिजिटल मीटर। उसके अंदर जो हम लोग पल्स लेते हैं वो फ्रैक्शन ऑफ वाट भी वो मेजर कर सकते हैं, यानी कि आप एलईडी भी अगर जलाएंगे तो उसमें भी आपको पावर कंजम्पशन मीटर में देख, रीडिंग देखने को मिलता है। तो आज के ज़माने के अगर आप इस तरह की बल्ब, इस तरह के बल्ब अगर लगाएंगे तो आपका जो पावर कंजम्पशन है बहुत ज़्यादा होगा। अगर मैं एक एस्टिमेट की बात करूँ तो ये नॉर्मली हम लोग इंडिकेटर के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो अगर आप 24 घंटा या तो 7 दिन तक अगर जलाएंगे तो उस केस में आपका जो ईयरली यानी कि एक साल में जो रीडिंग आएगा तकरीबन इसका आएगा आपका 132 किलो वाट, ठीक है, यानी कि 132 यूनिट बिल जो है वो आएगा। अगर 8 रुपए के हिसाब से भी देखेंगे तो आपका टोटल पावर कंजम्पशन जो है वो टोटल 1050 तक आ सकता है electricity बिल, जो अगर आप डिफरेंस में देखेंगे तो बहुत ज़्यादा ह्यूज है। बट इसका अगर लगाएंगे तो ये सिर्फ 0.5 वाट कंज्यूम करता है, यानी कि 15 के हिसाब से ये सिर्फ इससे आधा से भी कम है। यानी कि अगर ऐसा अगर आप 15 बल्ब लगाएंगे या 15 नहीं 30 बल्ब लगाएंगे तो इसका बराबर electricity जो है कंज्यूम कर सकता है। यानी कि 1050 रुपीज़ बिल आने के लिए आपको इस तरह का 30 एलईडी लगाना पड़ेगा। तो अगर आप डेकोरेशन के लिए भी इस्तेमाल कर रहे हैं तो इससे अच्छा आप इसको इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि इसमें जो electricity बिल है वो कम आता है।
इसके साथ साथ इसका जो लाइफ है वो भी ज़्यादा रहता है। इसका जो एलईडी अगर अच्छा क्वालिटी लेंगे जैसा फिलिप्स वगैरह, तो उसका लाइफ जो है बहुत ज़्यादा लॉन्ग होता है। इसके साथ इसका जो पेंट होता है उसमें से भी थोड़ा बहुत रोशनी छोड़ता है, तो बहुत अच्छा लगता है, जो इसमें glass bulb में पॉसिबल नहीं है। और इसको बहुत ज़्यादा केयर करने का ज़रूरत होता है। अरे बहुत जल्दी गर्म होता है, यानी कि इसके अंदर अगर पानी गिरेगा तो टूटने का खतरा बहुत ज़्यादा रहता है। यानी कि मान लीजिए आप बाहर पे कहीं पर ओकेशन में आप लगाए, बारिश हो रहा है तो ये टूटने का खतरा हो सकता है, बट इसमें ऐसा कुछ नहीं है। ये एक्चुअली में ग्लास प्रूफ है, तो ये टूटने का खतरा बिल्कुल नहीं है और गर्मी भी वो बिल्कुल नहीं होता। आशा करता हूँ कि इसको zero watt क्यों लग बोलते हैं और इसके साथ साथ आज के दिन में आपको कौन सा एलईडी लगाना चाहिए तो उसके बारे में बता चुका हूँ। अगर आपको इसके बारे में कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर देने का कोशिश जरूर करूंगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। इस तरह का informatic video के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और इस तरह का वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं किस तरह का आपको वीडियो चाहिए, तो मैं जरूर कोशिश करूंगा उस तरह का वीडियो बनाने के लिए। Thank you very much.